हेलो प्रेंट्स वेल्कम टो उसकीचन आज का रेसीपी वेज़ेटेबल ओर्ट्स मेरा वीडियो हेल्पू लगा तो लाइक शेयर काउट किजिए और सुस्क्राइब करना नहां हुए वेज़ेटेबल ओर्ट्स बनाऊंगी इसके लिए इस अब इंगेडियन्स टाहिए एक कप ओर्ट्स लिया वेज़ेबल में कैरेट कैप्सिकाम ओनियान ग्रीन चिली बारिक चॉप करके राखा एक चमच आई लियोस करूंगी पानी एक कप रेस्ट क्याकोडिंग नमक अधर चमच रेड़ चिली पाउडर आदर चमच छल्दी पाउडर आदर चमच राई जीरा और उड़ित जाल माइक्रोवन से बाउल ले लिया जो ओड्स लिया इसमें आड कर देती हूं और ड्राइड रोस्ट कर लिए पहले उड्स को माइक्रोवन में रख दिया है हाई पाउर कराका मैं दो मिनिट ड्राइय ड्रोस्ट कर लेती हुं ओड्स ड्राय रोस्ट हो किया दुसरे एक माईक्रोवन से पाउड ले लिया उसमें एक चमच ऐ लेड़ कर देती हूं ऑईल अट कर के जो फोड़नी को लिए राय चीरा और उरित्टर लिए था रुस्त कर देती हूं हाई अप पार में एक मिनिट फोड़नी को पहले रख देती हूं माइक्रोवन में पॉड़नी अच्छी तरह से फ्राइ हो गया अभी जो सारे वेजिटेबर लिया कारट कप्सिका मोनियान और ग्रीन चील सारे आड़ कर देती हूं और अच्छी तरह से मिक्स कर ली ती हूं और एक मिनिट हाई पार में माइक्रोविन में रख देती हूं सारे वेजिटेबर फ्राइ कर लिया अभी जो ओर्स ड्राइ रोस्त करके रखा था वाइड कर दिया और अच्छी तरह से मिक्स कर ली ती हूं साथ में इस्ट्राइग नमक अल्दी पाउडर रेड चिली पाउडर मिक्स कर ली ती हूं और जो रेड जो ऐसे कप में मेजर्मेंट किया था ओर्स को सेम क्वांटिटी में पानी आट किया और आच्छी तरह से मिक्स करके पाच मिनिट के लिए माइक्रोविन में रख दू कि तो मसला ओड बनके रेडी हो जाएगा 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 जयादा सुखा लग रहा है तो हाप कप पनी और एड करूंकि पाच मिनिट हो गया तो हाप कप पनी एड कर दीट कर दिया और अच्छी तरह से मिक्स करके और दो मिनिट में माइक्रोविन में रखोंगी तो वेजिटेवल बनके रेडी हो जाएगा और दो मिनिट के लिए माइक्रोविन में रख देती हूँ बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लिया ज्यादा घरम नहीं है बहुत ही गरम रहता है तो एंड ग्लब्स के साथ ही जो खना बनाते हैं और निकलने का नहीं तो बहुत ही गरम जलने का चांस रहता है तो बहुत ही अच्छा बेजिटेबल उपमा बनके रेडी हो गया ओट से बनाया बहुत ही इजी से बन जाता है और साथ मिनिट लगा मुझे मैं सुचा पांच मिनिट लगेगा लेकिन पानी भी सुग गया था और थोड़ा कड़क लग रहा था इसके लिए और दो मिनिट रखा देखिए बहुत ही बेजिटेबल उट्स बने के रेडी हो गया और प्लत में साला कर लीती हूं बेजिटेबल उट्स माइकोरवन में बनाया मात्रो साथ मिनिट में बन जाता है सूबे का हल्दी ब्रेकपस्ट बचलों को टीफिन में भी दे सकते हैं वेज़ेटेबल बनके रड़ी हो क्या प्लेट में सार्प कर दिया बहुत ही श्वादिस्ट बनता है हेल्दी तो है एक बाल जुरू ट्राइब कीजिए और आप लोग के एक्सपीरियंस मेरी साथ शेयर कीजिए फिर मिल देक न्यू रेसिपी के साथ तक तक के लिए बाई थाइस पर वाचिंग